हेलो फ्रेंड, विल्कम टू माई किचिन, आज मैं सेरकनी जा रही हूँ आपके साथ आम के अचार का रेसिपी, आप भी चटपटा और मसालेदार आम का अचार खाना चाहते हैं, इसे बिना धूपके बनाना चाहते हैं, और चाहते हैं कि सालों साल ये खराब ना हो, तो एक बार मेरी तरीकों से बना कर देखिएगा, ये कभी भी खराब भी नहीं होगा, और टेश्टी बनकर तैयार होगा, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पैसन आए, तो लाइक से सब्सक्राइब जरू कीजिएगा, चलिए सुरू करती हूँ आम का अचार का रेसिपी बनाना, य अचर के थोरे भी mosture ना रहे और थोरे भी पानी ना रहे, अब इसमें हैं हम डाल देंगे थोरसी haldi powder और थोर सी नमक, दोनों चीजों को डालने के बाद अछी तरु से हम mix कर लेते हैं, mix करने के बाद इसे हम रख देंगे एक दिन के लिए पंखे की नीचे में, मैं ने आ आम सॉप्ट हो चुका है अब आम का अचार का मसाला बना लेते हैं यहाँ पर मैंने एक पैन बैठा दिये हूं गया सपी अब पैन जैसे गरम हो जाए इसमें हम डालेंगे एक चमच साबुजीरा एक चमच राय डालेंगे राय सरसूचे थोरसा छोटा होता है एक चमच सरसू डालेंगे अगर आपके पास राय ना हो तो दो चमच आप सरसूदा आ सकते हैं आधा चमच मेथी दाना डालेंगे एक चमच सौब डालेंगे सौब डालने से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है आप जरूर एट किजिएगा चार साबु सूकी नीच डालेंगे सारे साइट मैं एक पैन बैठा दी हूँ अब पैन में डाल दी हूँ मैंने करीबर एक कप सरसो का तेल अचार जब भी बनाएं सरसो का तेल का यूज कीजिएगा अब तेल को हम गरम होने देंगे तेल जिसे गरम हो जाए इसमें हम डालेंगे थोरी से रसुन की कलिया रसुन की कलि कलर चेंज हो जाया हलका सा, तब हमें गैस बंद करके इसे हलका सा ठंडा होने के लिए रख देते हैं, अब यहाँ पर मैंने एक बोल ली हूँ, अब बोल में डाल दूंगी थोड़ सी कैलोंजी, कैलोंजी डालने के बाद इसमें हम डालेंगे, एक चमच अजवाइन, अब मस किजिएगा, ध्यान से अड़ किजिएगा, तो पहले भी हमने नमक का यूज की हूँ, इसलिए अच्छी तरसे नमक ध्यान से डालिएगा, इसे अच्छी तरसे हम मिक्स कर लेते हैं, मसाले को अच्छी तरसे, मिक्स करने के बाद इसमें हम डाल देंगे, हलका सा गरम किया ह कздाँ से वहा तेल जू रसुन भी डाल देंगे साथ. रसुनों तेल जो हमने गरम कर लिया था इसे डालने के बाद इसे हम mix कर देते हैं अगर रसुन आपको पसंद ना तो total आप skip भी कर सकते हैं लेकिन हलका सा गरम करके ही oil को add कीजिएगा अब आम डाल देते हैं आम डालने के बाद इसे हम mix कर लेते हैं अच्छी तरह से mix करने के बाद cover लगा कर हम side में रख देते हैं दाला था तब हलका सा गरम तेल को डाला था हलका सा गरम कर लिया था तेल को फिर हलका सा जब तेल थंडा हो जाएगा तब उसे हम मैंने add किया था लेकिन इस बार हम total थंडा होने के बाद ही तेल add करेंगे अब यहाँ पर मैंने एक कांच का बोल ली हूँ आता है तो आप धूप में रख दीजिएगा दो दिन के लिए फिर आप खाईएगा अगर आपके वहाँ पर धूप नहीं आता है दो दिन ऐसे ही रख दीजिएगा साइड में फिर इसे आप यूज़ कर सकते हैं